एक बार फिर से ख़यर मकदम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल हकीम जी रह्मानी पर दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें ताकि नए अपडेट्स आपको मिलती रहें दोस्तो आज हम आपको जिस नुश्के के बारे में बताने जा रहे हैं इससे आपके नफस को बे इंतहाँ फाइदा होगा साथ ही आपकी सेक्स्वल रिलेशन्शिप भी अच्छी होगी और इसका असर आपके रिष्टे पर भी पड़ेगा दोस्तो बहुत सारे कमेंट्स आए पिछली वीडियो में और ज्यादतर लोगों ने अपनी प्रॉब्लम हमें बताई आपकी प्रॉब्लम को ध्यान में रखते हुए हम लेकर आए हैं आपके लिए ये शांदार और असरदा नुस्का है आम तोर पर जिस दिक्कत का सामना लगबग हर इनसान को जिस्मानी तालुक बनाने में होता है इसलिए हम लेकर आए हैं आपकी प्रॉब्लम को बहुत ही आसान उपाए आम तोर पर देखा जाता है कि मर्द जल्दी डिस्चार्ज हो जाते हैं जबकि औरत को डिस्चार्ज होने में वक्त लगता है मर्द डिस्चार्ज होने के बाद पीछे हच जाते हैं जिससे औरत मुतमईन नहीं हो पाती वो मूँ से तो कुछ नहीं कहती मगर अंदर ही अंदर घुचन महसूस करती है और इसका असर हमारी जिन्दगी पर भी होने लगता है इसी चीज को ध्यान में रखकर हम रुकावट के लिए बहुत ही असरदार नुस्का आपके लिए लेकर आए हैं इसलिए ये नुस्का आपकी रुकावट के साथ साथ जोश में इजाफा करेगा और नफस को टाइट करेगा इसके इस्तमाल से केवल पंदरा दिनों में आप अपनी सेक्स्वल कैपसिजी दूगनी नहीं बल्कि तीन गुनी कर पाओगे और अपनी एहलिया को मुतमें कर सकोगे खौर फरमाईएगा बल्कि हो सके तो नौट कर लीजिएगा ये सामान आपको आसानी के साथ देशी नुस्के की शौप पर आराम से मिल जाएगा तो हम बताने जा रहे हैं नुस्के में इस्तमाल होने वाले आयूरवेदिक सामान के बारे में प्लीज नौट डाउन नमबर एक सालम पंजा सालम पंजा नमबर दो सफेद मूसली नमबर तीन सीतावर नमबर चार तुकमे हुलहुल नमबर पांच गौन्द किककर नमबर छे रूमी मस्तगी इस नुस्के में रूमी मस्तगी केवल 10 ग्राम ले बाकी सभी चीजे 50-50 ग्राम ले ले उसके बाद अच्छी तरह कूच कर पीस कर हमवजन खांड या बुरा मिला ले ध्यान रहे खांड या बुरा सिर्फ इसलिए मिलाया गया है ताकि इसे आप आराम से खा सकें सुभा शाम दो दो चमश दूद के साथ ले पंदरा दिनों के भीतर आपको असर दिखाई देने लगेगा अगर आप पांच मिनिट में फारिग होते थे तो अब आपको पंदरा मिनिट लगेंगे अब आपकी बीवी का प्यार आपके लिए बढ़ जाएगा इस नुस्के के इस्तमाल से आप अपनी हमसफर को दो बार डिश्चार्ज कर दोगे जबकि केवल एक बार डिश्चार्ज होना ही काफी रहेगा आपका पंदरा दिन के इस्तमाल के बाद गारंटिड आप 30 मिनट तक डिश्चार्ज नहीं होंगे और इस दोरान आपकी एहलिया कम से कम दो बार डिश्चार्ज हो जाएगी शुक्रिया दोस्तों उमीद करते हैं कि आपको इस नुस्के से जरूर फायदा होगा जल्द हाजिर होंगे एक नई वीडियो के साथ शुक्रिया